जिसना पिछले लेसन में हम लोगों ने पॉप आट मूवमेंट के हवाले से काफी डिटेल में डिसकेशन की इसी तना से इस लेसन में मैं लेके आए हूँ आप लोगों के लिए एक और बहुत इंटरस्टिंग और मज़े की आर्ट और डिजाइन मूवमेंट जिसका नाम है मिनिमलिजम का नाम आप लोगों आप लोगों ने अकसर इंटरनेट के ऊपर रखा होगा सुन रखा होगा और आप लोगों ने इसके हवाले से कुछ इमजिस भी जो हैं वो भी देख रखे होंगे क्योंके मिनमलिस्म जो है ये आज के दोर में भी बहुत ही रेलवन्ट है और बहुत ही फेमस आर्ट एंड डिजाइन मुवमेंट है तो चलने चलते हैं और इसके ओपर कुछ डिटेल में डिसकेशन करते हैं अच्छा जी सबसे पहले हिस्टरी अगर जान लें मिनिमलिजम के हवाले से तो 1960s के अंदर ये जो एक आर्ट और डिजाइन मुवमेंट थी ये स्टार्ट हुई और ये जो इसका ओरिजिन था वो ज्यादा तर कहा जाता है कि ये अमेरिकन आर्टिस्ट और डिजाइनर्स ने इसके अंदर जो है वो काम करना शुरू किया और इसके अलावा सिर्फ आर्टिस्ट और डिजाइनर्स ही नहीं बलके आर्किटेक्स और इंटीर डिजाइनर्स ने भी जो है वो काफी जादा काम किया Minimalism के हवाले से Minimalism की philosophy या ये क्या है Minimalism ये नाम से ही वाज़े है Minimal word से Minimalism की जो एक ये terminology है ये extract की गई है और Minimal का मतलब होता है कम यानि के कम elements के साथ अपना message convey करना ये एक जनाबियली basic है Minimalism की तहरीक की अच्छा आप लोगोंने एक बहुत famous phrase जो है वो सुन रखा होगा less is more ये जो less is more है ये basically describe करता है Minimalism की जो पूरी art and design movement है इसको और इसकी philosophy को less is more का मतलब ये है कि जिसना मैंने भी आपको Minimalism की जो terminology है वो समझाते हैं बताया कि कम elements का इस्तमाल करते हुए हम जब भी कोई चीज जो है वो create करते हैं को artwork या को design work तो basically वो हम less is more की जो philosophy है इसको follow कर रहे होते हैं और ये ही जो है वो एक style था basically minimalist artist और designers का कुछ key features या characteristics अगर हम discuss करना चाहें Minimalism के हवाले से तो उसमें देखते हैं कि कौन सी major जो है वो चीजें जो हैं वो मौझूद थी इनके style में जो minimalist artist और designers थे सबसे पहले जी simplicity simplicity जैसा कि मैंने आपको बताया कि कम चीजों का इस्तमाल तो जब कम elements का इस्तमाल होगा तो definitely simplicity जो है वो अपने आप किसी भी design work में या किसी भी artwork में produce हो जाएगी और यह simplicity जो है यह सबसे basic और salient feature है minimalism की art and design movement का अच्छा इसके बाद एक और जो चीज इनोंने काफी ज़दा इस्तमाल की वो थी geometric compositions अगर आप different जो है वो designs को देखें या different चीजें visual देखें minimalism के हवाले से तो आपको पता चलता है कि इनोंने geometric compositions का इस्तमाल काफी ज़दा किया अपने designs में और अपनी paintings में इसी तरह से use of negative और white space इनोंने negative space को और white space को बहुत अच्छे तरीके से इस्तमाल किया और जो है यह एक बहुत ज़दा basic component है minimalist art या minimalist design work का इसी तरह से अगर हम देखें तो हमारे पास repetition का जो principle है उसका इस्तमाल भी हमें काफी ज़दा नज़र आता है minimalism के अंदर तो यह कुछ खास features थे जो कि मैंने आपको दिखाए minimalism के हवाले से चले अब मैं एक काम करता हूँ मैं आपको कुछ visual दिखाता हूँ और उनकी मदद से आपको easily समझ आजएगी कि minimalism जो है वो क्या है यह कुछ architectural images है अगर आप गोर करें तो बहुत ही कम curves हैं ज्यादातर linear patterns हैं और कुछ जो compositions हैं वो भी बड़ी जो है वो आपको geometric किसम की compositions लग रही है कुछ square rectangle type shapes आपको जो है वो नज़र आ रही है और white color का इस्तमाल आपको ज़्यादा नज़र आ रहा है तो यह architecture है minimalist architecture इसी तना से अगर हम interior design में आजएएं तो यहां पर भी बड़ा prominently हमें नज़र आता है इन images के अंदर अगर आप देखें आपको पता चलता है बड़े कम elements को इस्तमाल करके negative space को use करते हुए space को बड़े खुबसूरत तरीके से design किया गया है और इस तरह से design किया गया है कि उसके अंदर negative space की और खुले पन की जो है वो एक खास किसम की feeling आपको मिलती है और ये जो है एक minimalist interior जो है वो हम इसको कह सकते हैं अच्छा जी अब हम बात कर लेते हैं कुछ famous artist और designers के हवाले से जिनोंने minimalism के अंदर काफी ज़दे important role play किया Donald Judd के नाम से ये एक artist है और इनके बारे में कहा जाता है कि he is one of those artist जिनोंने बुनियाद रखी minimalism की अगर हम इनके कुछ काम देख लें कुछ paintings वगरा देख लें ये basically एक sculptor भी थे और painter भी थे जैसे कि आपको इन sculptors में और art pieces में नजर आ रहा है कि बड़ी simple सी shapes को इस्तमाल किया है और उनको जो है वो artwork का नाम दे दिया गया है अच्छे शुरू के अंदर ये जो artist था इसके काम को काफी ज़्यदा reluctance देखने को मिली और लोगों ने कहा कि जनाब ये तो जो है वो art आप इसको कैसे कह सकते हैं लेकिन आगे चलके जैसे इसे time गुजरता गया तो ये जो style था minimalist approach थी इसको बहुत ज़दा पजीराई बिलना शुरू हो गई और आइससे लोगों ने accept करना शुरू कर दिया सीज को और उनने मानना शुरू कर दिया कि हाँ जी आप बहुत कम elements को इस्तमाल करते हुए कोई भी art piece या design work जो है वो create कर सकते हैं इसी तरह से Frank Stella ये भी एक बड़े prominent artist हैं जिनोंने minimalism के अंदर बहुत ज़दा काम किया है इनकी अगर ये print maker भी थे artist भी थे, illustrator भी थे अगर इनकी ये हम paintings को देखें तो इनके अंदर आपको देखने को मिलता है कि है तो ये paintings लेकिन इनके अंदर आपको design का element design की जो एक खास feel है वो देखने को मिलती है, strips का इस्तमाल किया गया है, repetition आपको देखने को मिल रही है, pattern आपको देखने colors की use करके paintings इन्होंने और art works जो हैं वो इन्होंने बनाए है अच्छा ये जो एक strips वाला एक pattern था ये भी आगे चलके minimalism की एक बहुत ही important feature के तोर पे सामने आया ये तो हमने discussion कर ली minimalism के हवाले से कि minimalism क्या है उसके famous artist उसके characteristics कुछ features हमने discuss किये अब हम बात करते हैं graphic design के अंदर minimalism की जो application है उसके हवाले से minimalism जो है ये इस वक्त आज कल के दोर में graphic design में बहुत ज़्यदा appreciate किया जाता है और एक style के तोर पे जो है वो इसको बहुत सारे graphic designers और art directors जो हैं वो apply करते हैं अगर हम in advertisements की तरफ देखें ये different दुनिया के कुछ बड़े brands की advertisements हैं और अगर आप इन visuals के अंदर देखें तो बहुत कम elements का इस्तमाल किया गया है और negative space को बहुत ज़्यदा use किया गया है और अपना जो message है अपनी product के हवाले से वो बहुत effectively present किया गया है इसी तरह से ये आप देख सकते हैं कि कुछ visiting card का image है और इसके लावा ये एक website का image है इन दोनों के अंदर भी अगर हम देखें तो आपको देखने को मिलता है कि बहुत minimalist approach के साथ कम elements के साथ और typography को भी बहुत decent sophisticated way में यूज़ करके और colors को बहुत sophisticated way में यूज़ करके कम colors के साथ design जो है वो बनाया गया है और अगर हम देखें तो ये stationary में या website में जो minimalist approach है उसकी एकासी करते हैं ये visuals अच्छा जी इसी तरह से ये कुछ movie posters देख लेते हैं ये दो बहुत ही famous Hollywood की movies के posters है और इनके अंदर भी अगर आप देखें तो image को use किया गया है या illustration को use किया गया है बहुत ही कम typography के साथ और बहुत effective way में कम colors में कम text के साथ message है वो convey कर दिया गया है अब ये जो style है ये आपको देखने को आज कल अगर आप थोड़ा से सर्च करें minimalism के हवाले से internet पर तो आपको बहुत सारे websites मिलेंगी बहुत सारे आपको ऐसे sources मिलेंगे जिन पर आपको minimalism के हवाले से काफी जादा designs जो है वो देखने को मिलेंगे तो ये जो minimalism की तहरीक है या जो एक art and design movement है ये आज के दोर में बहुत ज़दा relevant है ग्राफिक डिजाइन के हवाले से I hope कि ये जो art and design movements के हवाले से हमने discussion की ये आप लोगों को पसंदा ही होगी और ये आपके लिए आगे चलके बहुत ज़दा fruitful थाबित होगी आने वाले lesson म इंशालात अला हम कुछ important graphic designers के हवाले से गुफटगू करेंगे और उनके काम से inspiration हसल करने की कोशिश करेंगे